वल्कम बेक गाईज आज का वीडियो खास होने वाला है आज मुझे इस प्रिजन से स्केप करना है और यहाँ पर सामने देख सकते हो एरो का सिंबल है और मैं इसे फॉलो करूंगा चैनल में आ चुके हैं आप चैनल से बाहर भी चलेंगे बाहर भी आ चुके हैं जंब करना हो कि मुझे जाना होगा और एक बात का ध्यान रखना है कि किसी भी ट्रैप को हलके में नहीं लेना है क्योंके सारे के सारे ट्रैप बहुत जदा ढेंजरस है समवाल के जंप करते हैं बहुत सही है मैं एक बार और जंप यह रहा रिंच रिंच लिया अभी जिसे नहीं चाहता हूं कि सबस्क्राइब क्या करेंगे बटन को दबाएंगे दबा दिया उपा टनल का डोड ओपन हो गया होगा अब मुझे इस बेरीज से बच कर यहां से भागना होगा और मैं वही कर रहा हूं आगे चलते सामने एरो का सिंबल है जो कि पाइप की तरफ पुल कर चनल है चनल में चलते है और ँडिवग वक्राइब यहां पर हमारा पूरी तरीके से कम्पलीट हो चुका है जंप करेंगे स्टोन के पिलर पर क्योंकि नीचे लाबा है हम लोग नीचे से नहीं जा सकते ओके ना अच्छी तरीके चलेंगे बहुत सही है मैं और हम लोग काफी सही तरीके से जा रहे हैं दिक्कत वाली सीन नहीं है बिल्कुल भी सीन नहीं है दिक्कत वाली जम्प करते वे चलेंगे बस थोरा ही बचा है इसे मैंने पार कर लिए आगे चलते हैं और अब देखते हैं मेरे सामने कैसा ट्रैप आएगा समल के अरे नहीं यार मैं गलती से गिर गया बट कोई ना इस बार मुझे गलती नहीं करना और अबर सागे चलते गाईस गोला से समल के जब गोला आएगा समल के जाना होगा गोला आरा यहां पर स्टे करते हैं जब जब गोला मेरे सामने आएगा तब तक मुझे समल जाना है नहीं तो ये गोला मुझे कुचल देगा मैं kill हो जाओंगा और मैं kill होना नहीं चाहता फिर से अराए गोला wait करते हैं और यह जैसे गोला गया हम लोग आगे बर चुके हैं सीधा उपर चलते हैं अब देख सकते हूं लेडर यहां पर पहले से बना हुआ है और यह मुझे उपर लेके आ चुका है और यहां पर बेरीज का गार्ड मेरे पिछे पर चुका है विल घुमाते घुमा दिया फड़ाबर चलते हैं इससे पहले कि यह गार्ड मुझे पकड़ के kill कर दे जल्दी से मुझे यहां से दूसरे room से होकर अगले stage में जाना होगा और यही वो room है जिसे मैं यहां आता हूँ देख सकते हो अश्टेश तूटा हुआ है लेकिन समभल के मैं अगर में गिरूंगा तो नीचे लाबा भी है डायक्ट में मारा जाओंगा इसलिए समभल के जम्ब कोडिनेशन मिला के perfect होना चाहिए यह पूरी तरीके से perfect way मैं कर रहा हूँ तो guys हम लोग आ चुके हैं bridge के उपर अब आगे चलते हैं और यहां पर एक pull down करने वाया lever है pull down कर deactivate हो चुका है हमें थोड़ा सा wait करना है जब तक यह हमार lift उपर लेके नहीं जाता तब तक हमें थोड़ा सा wait करना है और यहां हम लोग पहुँच भी चुके है wending machine देख सकते हैं button दबाता है फटाबट से दबा दिया यहां पर मुझे एक drink देखने को मिला है अब हम लोग जा सकते हैं jump करते हुए लेकिन समल के अगर मैं थोड़ा सा mistake करूँगा तो मुझे फिर से strap को पार करना पड़ जाएगा और मैं ऐसा करना नहीं चाहता हूँ बहुत सही है man jump करते हैं ना सही तरीके से और safely तरीके से आधादूर ता चुके है आधादूर और बचा है इसे भी पार कर लेंगे फड़ाबर से चार प्लेट और बचा है अब से दो प्लेट बचा है ओके यह रहा लेडर और लेडर की मदद से हम लोग क्या करेंगे फड़ाबर चलते हैं और यहां पर एक और लेडर है इसका भी use करेंगे ना और फरावर्स उपर चलते हैं तो हम लोग यहां भी आ चुके हैं सामने देख सकते हो डोड अंदर चलेंगे अंदर आ चुके हैं यह रहा लेडर इसे उठा लिया अब हम लोग क्या करेंगे इसे सही जगर पर drop करेंगे तो चलो फड़ाबट चलते हैं इसे सई जगाए पर ड्रॉप करते हैं ओके यहाँ पर रखते हैं इसे फड़ाबट से तो मुन्हें रख दिया आप सीधा ऊपर चलेंगे इसे उपन करते हो अब जंप करना पड़ेगा और देखते हैं यह लेडर मुझे कहां लेके जाता है ओ ओर राइट आगे बढ़ते फड़ा-बट से तो गाइस हम लोग शेफली तरीके से यहां आ चुके हैं अच्छी तरीके से जाना होगा उसके बाद यहां भी आ चुके हैं लोग जा रहे हूँ है बिना किसे दिक्कत कि और मैं वई कर रहा हूं बहुत सफय है मैं तीन पाइप और बचाएप पार करेंगे अरे नहीं यार क्या मैंन में परफर्क तरीके से कोडिनेशन नहीं मिला पाए जिसकी वज़े समय नीचे गिरिया यह सेकेंड चांस है और अब मुझे बिल्कुल भी गरबारी नहीं करना है यह हमार सेकेंड चांस है बहुत सही है मैं आगे चलते हैं इसके उपर चलते हैं यहां भी आ चुके हैं उसके बाद सेफली तरीके समलग उपर भी आ चुके हैं आगे बढ़ते हैं गाईस और यहां पर नीचे आ चुके हैं क्यूंकि मुझे pipe के air को बंद करना है इसे बंद करते हैं इसे मैंने घुमा कर बंद कर दिया आगे चलते है फड़ाबर से और मैं काफी तेज तरीके सा आगे जा रहा हूँ सामने देख सकते हैं वील है एक और वील है हमें इसे भी बंद करना होगा पूरी तरीके से गाइस यहां भी आचुके हैं इसके उपर चलते तो safely तरीके से हम लोग यहां भी आचुके हैं और जैसे जैसे अगे हम लोग बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारे सामने का चैलेंज बहुत जड़ा hard होता चारहा है बट कोई ना मैं सारे चल्लंज को फेस कर जावांगा मैं सामने टैनल है मुझे टैनल के अंदर जाना है तो गाईस हम लोग आ चुके है टैनल के अंदर ओके अब यहां पर कुछ अलगी सीन में निकलने वाले है तो हम लोग यहांभी सेफली तरीखेस आ चुके हैं जंब करना होगा, कोडिनेशन मिला के अरे यह नहीं यार मैं गलती से नीचे गिर गया बट कोई न इस बार मिस्टेक नहीं करना मुझे मिस्टेक इस बार मुझे नहीं करना है और मैं वही कर रहा हूँ बहुत सही है मैं, काफ diu तरीके से जा रहे हैं कि आमिन मैं जकेंद टाइम गिरीहा होड़ सफिक करना ही पड़ेगा मैं यह हो क्या रहा है मैं अब पथा मुझे कितनी बार नीचे गिरना पड़ेगा यह इतना ज्यादा ही आड dot получится यह इतना ज़ादा वक्त लग रहा है लगता है मुझे और यहां पर गाइस इसमें इस बार पार कर लिया मुझे लगाता है इस बार भी मैयं नहीं पार कर पहegँगा बठ इसमेश hp कर लिया आगेशे जंप करना पड़ेगा नमें कापी हाली जंप किया हर मुन अ長OT का अंदर आ चुके हैं गाइस आगे चल दे बड़ा बट से और यहां पर जैसे हम लोग आते हैं नीचे भी आ चुके मेरे सामने सेफ है अब मुझे क्या करना आगा सेफ को हराना पड़ेगा इसे किल करना होगा तब ही हम लोग यहां से निकल पाएंगे क्योंकि इसे मारने के बाद ही आगे जाने का रास्ता ओपन होगा और यह पताने क्या फेक के मारता जिसकी वज़े से मेरा स्पीड है का अभी स्लो हो जाता है यह रहा वेपन वेपन ले लिए मैं ट्राय करता हूं मारने का फटावर से गज़ मैंने इसे डैमेज गाना शुरू कर दिया है ओके तो गाइस यह सेफ हो चुका है बलास्ट अब हम लोग यहां से निकल सकते हैं बिना किसी दिक्कत के और नीचे एरो का सिंबल भी बना है इसका मतलब हम लोग पुरा सही रास्ते पर है और यहां पर मेरा करेक्टर नीचे स्कॉल होने लगा है स्कॉल होते होते एक हाली जंप किया और यहां पर नीचे लैंड भी कर चुका है आगे चलते हैं न फड़ा बट से और अब देखते हैं कि मुझे क्या करना है इसके उपर जाना है नहीं तो हम लोग काफी सही तरीके सार हैं सामने एकज़र डोर है ओपन करा आगे चलते हैं अब मुझे एर में फ्लोटिंग करते हूँ उपर जाना पड़ेगा लेकिन समल के देख सकते हो रेड लेजर है मुझे इसकी चपेट में नहीं आना है एक एक करके मुझे सारे लेजर को बीट करना है और अभी तक आप लोग ने वीडियो को लाइक नहीं क्या होगा लाइक करिए सब्सक्राइब करिए मैं फ्री होता है अगर आपका मन करे तो मन नहीं करता है फिर तो कोई बाती नहीं है आगे चलते हैं इसके उपर यह सबसे last laser है तो guys इसे मैंने चक्मा दे दिया है और नीचे हम लोग land कर चुके हैं आगे चलते हैं ना followers हम लोग आगे चलते हैं और यहाँ पर देख सेकते हैं मेरे सामने iron का लेडर है इसका use करेंगे और सीधा हम लोग इसके उपर चलते हैं क्योंकि मुझे चाहिए प्लैंक क्योंकि प्लैंक की मदद से ही हम लोग bridge बना पाएंगे यह रहा प्लैंक से यहाँ पर drop करेंगे drop किया आगे बढ़ते हैं फिर से उठाना पड़ेगा उठ जा man उठा लिया यहाँ पर drop करेंगे drop के आगे चलते हैं फिर से उठाते हैं उठा लिया यहां पे drop करेंगे drop के आगे चलते हैं ओके ना अब मैं क्या करूँगा इसके hand को destroy करूँगा ओके अभी हो जाएगा बलास्ट और यह हो चुका है पूरी तरीके से बलास्ट फड़ावर्ण सामने की तरफ चलेंगे और यह डोड़ अपने आप open हो चुका है देख सकते हैं एक वहिकल है हम लोग क्या करेंगे इस वहिकल को लेकर यहां से फड़ावर्ण से निकल चलते हैं गाइस और यहां पर स्टार्ट करेंगे और काफी तीज तरीके से और हम लोग यहां से निकल जाएंगे वीडियो कैसा लगा कमेंट करिए वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ओल पर सेट कर